हेलो एवरीवन, आज मैंने कुछ हेल्दी सा बनाया है। ये ज्वार का पराठा है, बहुत सारी सब्जियों के साथ, बहुत हेल्दी है। तो चलिए बनाते हैं। जिसके लिए मैंने ज्वार का आटा लिया है। ये ईज़िली अवेलेबल होते हैं मार्केट में। और सब्जियाँ ले लेना, सब्जियाँ आप अपनी पसंद की लीजिएगा। मैंने बीट रूट, थोड़ी सी मूली, अदरक लिया है, इसकी जगह आप गार्लिक भी ले सकते हैं। स्प्रिंग अनियंस लिया है मैंने, नॉर्मल अनियंस भी आप यूज़ कर सकते हैं। ग्रीन चिली स्वाद अनुसार, पत्ता गोभी, धनिया के पत्ते और थोड़े से गाजर, इन सबको मैंने रफली चॉप कर लिया है। ये देखिए, सब्जियाँ आप अपनी पसंद की लीजिएगा। बस इन सबको चॉपर में डाल के अच्छे से चॉप कर लेना। आप फूड प्रोसेसर में भी इसे चॉप कर सकते हैं। सबसे पहले सब्जियों को चॉप कर लेना, फाइन चॉप करना है। ये देखिए सब्जियाँ चॉप हो चुकी हैं। अब इसमें ऐड करूँगी मैं ज्वार का आटा। जितना आपको बनाना है आप क्वांटिटी अपने हिसाब से रखिएगा। और इसमें ऐड हुआ अजवाइन, थोड़ा सा सौंफ, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ऐड करना है दही। मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी, दही के साथ ही मैं आटा सानूंगी। फिर से वापस से चॉपर चला लिया। अब आटा और सब्जियां मिक्स हो गई हैं और अच्छे से सन भी चुके हैं। ब्लेड हटा दिया मैंने। अब हाथों से अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए आटा सन के तैयार हो गया है। तवा भी गर्म हो चुका है। अब छोटा सा बॉल लिया मैंने। अब इसे तवा पे मैं फैला दूंगी। मैं बहुत बड़ा पराठा नहीं बनाती हूँ, ज़्यादातर मैं छोटा-छोटा बनाती हूँ ताकि ईजिली बन सके। इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देना है ताकि पराठा सॉफ्ट बनेगा। और पानी सूखने के पहले ही इसे टर्न करेंगे। ये देखिए अच्छे से टर्न कर लीजिए। और कुकिंग मीडियम आप अपनी पसंद से लीजिएगा, मैंने तो आज घी इस्तेमाल किया है। और अच्छे से दोनों साइड पका लेना है। ये देखिए कितना अच्छे से पराठा पकड़ा है। बहुत अच्छे से दोनों साइड सेक लेना। क्योंकि तवा बड़ा है इसलिए मैं उसको साइड करके धीमे आंच पे पकने दूंगी। और एक दूसरा पराठा भी तैयार कर लूँगी। उसी की तरह पानी लगाया और अच्छे से दोनों को सेक के मैं निकाल लूँगी। पराठा का साइज़ अपने, अपने हिसाब से रखिएगा। चलिए एक बड़ा पराठा भी बना के देखते हैं। तो बड़ा पराठा बनाने में थोड़ी सी दिक्कत आती है इसे पलटने में, क्योंकि ज्वार का आटा है। ये देखिए इसे भी वैसे ही फैला लिया मैंने। अब इसमें थोड़ा सा मैं पानी डाल दूंगी। पानी डाल के भी अच्छे से इसको फैला लेना है। ये देखिए मैंने पानी डाला, फैला लिया। इससे पानी डालने से ना पराठा बहुत सॉफ्ट बनता है। ऊपर से पानी अगर आप डाल देते हैं तो स्टीम में पक जाता है पराठा ये। अब इसे पलट लूँगी, अच्छे से दोनों साइड इसे भी सेक लूँगी। आपका जो दिल करे, बड़ा या छोटा, जैसा भी मन करे, एक बार तो बनाना बनता है। इसे भी मैं घी लगा के सेक लूँगी। ये देखिए पराठा तैयार है। ये छोटा हो गया और ये बड़ा।
जैसा भी दिल करे आप बनाइए, बहुत सॉफ्ट पराठा बनता है। ये देखिए मैं तोड़ के भी दिखाऊँगी, ये एकदम से सॉफ्ट पराठा बना है, क्योंकि दही में सना हुआ है और इसमें कोई सब्जी की ज़रूरत नहीं है। साथ में दही लीजिए, थोड़ा सा सीड्स एंड नट्स उस पर उसके ऊपर डाला, थोड़ा सा होममेड अचार, ये आपका हेल्दी लंच तैयार है। आप इसे लंच बॉक्स में भी पैक करके दे सकती हैं। ये पराठा बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाला है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Okay, bye bye.